शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण के व्याख्यान श्रृंखला में आपका पुनः स्वागत है। शिक्षार्थियों, पहले के व्याख्यानों में हमने आहार नियोजन की मूल अवधारणाओं के बारे में बात करी, आहार नियोजन के सिद्धांतों के बारे में बात करी तथा गर्भावस्था एवं धात्रीवस्था में किस प्रकार हम आहार नियोजन कर सकते हैं इसके बारे में जाना। आज हम अपने अगले भाग शैशवावस्था में आहार, इसके प्रथम भाग के बारे में बात करेंगे। शैशवावस्था क्या होती है? जन्म से लेकर एक वर्ष तक की शिशु की अवस्था को शैशवावस्था कहा जाता है। देखा जाए तो यह एक अत्यंत तीव्र वृद्धि एवं विकास की अवस्था है। जीवन के प्रथम वर्ष में शिशु बाकी सभी जीवन अवस्थाओं की अपेक्षा अत्यंत तेज़ी से बढ़ता है। यही कारण है कि एक नवजात जो पैदा होने पर संपूर्णतः अपनी माता पर आश्रित होता है, प्रथम वर्ष के अंत तक वह काफ़ी मात्रा में कई शारीरिक एवं मानसिक योग्यताएँ सीख जाता है। और इस अवस्था में अगर शिशु पर्याप्त एवं उचित भोजन से वंचित रह जाए तो इसका नकारात्मक प्रभाव उसके आने वाले जीवन पर पड़ता है। इसलिए इस चरण में, इस प्रारंभिक काल में पोषण का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। क्या विशेषताएँ होती हैं शैशवावस्था की? सर्वप्रथम शिशु के शरीर के आकार में परिवर्तन देखा जाता है। जीवन के प्रथम वर्ष में बहुत तेज़ी से आकार में परिवर्तन होता है। एक सामान्य शिशु पाँच माह की आयु तक अपने जन्म के वज़न का दो गुना तथा प्रथम वर्ष तक तीन गुना हो जाता है। और इसी प्रकार लंबाई में भी बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी होती है। जो शिशु जन्म के समय लगभग 50 सेंटीमीटर लंबा होता है, वह प्रथम वर्ष के अंत तक 75 सेंटीमीटर हो जाता है। और इसके साथ ही शिशु के शारीरिक अनुपात भी काफ़ी तेज़ी से बदलते हैं। शारीरिक संगठन में परिवर्तन आता है। जैसे आ, हमें पता है कि हमारा शरीर का संपूर्ण भार हमारी मांसपेशियों, अंगों, वसीय ऊतकों और हड्डियों से मिलकर बना होता है। जन्म के समय शिशु के शरीर में जल का बहुत अधिक प्रतिशत होता है, जो पचहत्तर प्रतिशत है, और 12 से 15 प्रतिशत वसा एवं मांसपेशियाँ होती हैं जो कमज़ोर होती हैं। प्रथम वर्ष के अंत तक शिशु में शरीर, शिशु के शरीर में जल की मात्रा 60 प्रतिशत रह जाती है और मांसपेशियाँ उसकी मजबूत हो जाती हैं। और अगर इस अवस्था में शिशु को अतिसार, डायरिया या दस्त हो जाए तो वह शिशु के लिए जानलेवा हो सकता है, क्योंकि जैसे आप देख रहे हैं कि जल का प्रतिशत बहुत ज़्यादा है शिशु के शरीर में, तो डायरिया होने से यह जल का प्रतिशत कम हो जाता है, जल की क्षति होती है और यह एक जानलेवा स्थिति हो सकती है।
पाचन संबंधी परिवर्तन देखे जाते हैं। नवजात शिशु सरल प्रोटीन, सरल वसा और कार्बोहाइड्रेट पचाने में सक्षम होता है, परंतु प्रथम के कुछ महीनों में स्टार्च के पाचन पाचन संबंधी एंजाइम का उत्पादन वह नहीं कर पाता, इसलिए स्टार्च वह डाइजेस्ट नहीं कर पाता। परंतु जैसे जैसे शिशु बड़ा होता है, उसके शरीर की एंजाइम उत्पादन की क्षमता बढ़ती है और प्रथम वर्ष के अंत तक वह लगभग हर प्रकार का भोजन पचा पाने योग्य हो जाता है। उत्सर्जन क्रिया संबंधी परिवर्तन। कुछ महीनों तक शिशु के गुर्दे रक्त शुद्धिकरण में संपूर्णतः सक्षम नहीं होते, परंतु प्रथम वर्ष के अंत तक गुर्दों की शुद्धिकरण की क्षमता परिपक्व हो जाती है। मानसिक विकास बहुत तेज़ी से होता है। इस अवस्था में शिशु के मस्तिष्क की कोशिकाएँ बहुत तेज़ी से बढ़ती हैं और यदि कुपोषण हो जाए इस अवस्था में शिशु को तो उसके विपरीत असर मानसिक विकास पर भी पड़ता है। खान पान संबंधी व्यवहारों में बहुत परिवर्तन होता है। जैसे शिशु परिपक्व होता जाता है, उसकी मांसपेशियाँ विकसित होती जाती हैं और वह पहले से बेहतर भोजन बेहतर रूप के भोजन को ग्रहण कर पाने में सक्षम होता है। जैसे प्रारंभ में शिशु चूसने और निगलने की क्रिया द्वारा दूध पीता है। तीन से चार महीने में वह अपनी जीभ को ऊपर नीचे हिला लेता है और आसानी से निगल पाता है और छः महीने तक वह हल्का भोजन चबा लेता है और उसके बाद आठवें नौवें महीने से जब शिशु के दांत आ जाते हैं तो वह ठोस आहार भी खाने लगता है। शैशवावस्था में पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता की बात करें उचित वृद्धि एवं विकास के लिए इस अवस्था में उचित पोषण की अत्यंत आवश्यकता है। Indian Council of Medical Research ने पोषण की दृष्टि से शैशवावस्था को दो भागों में बांटा है, प्रथम छः महीने तथा छः से बारह महीने। बात करते हैं ऊर्जा की। नवजात शिशु संपूर्णतः अपने शरीर के लिए, पोषण के लिए माता के दूध पर ही निर्भर होता है और उसकी समस्त आवश्यकताएँ माँ के दूध से ही पूर्ण हो हो जाती हैं। परंतु पाँच महीने के बाद उसे अनुपूरक आहार द्वारा ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आईसीएमआर के अनुसार प्रथम छः माह में शिशु को 92 किलो कैलोरी प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन आवश्यक होता है और छः से बारह महीने में शिशु को 80 किलो कैलोरी प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन आवश्यक होता है। वृद्धि की गति अत्यंत तीव्र होने के कारण ऊर्जा के संग्रहण की आवश्यकता भी ज़्यादा होती है, इसलिए शिशु की ऊर्जा की आवश्यकता पूरी होनी अत्यंत आवश्यक है। और यह इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि यदि ऊर्जा की उपयुक्त मात्रा शरीर में मिलती रहेगी और आहार द्वारा उसको पूरी होती रहेगी तो इससे क्या होगा कि जो प्रोटीन वह शिशु ले रहा है वह अपना मुख्य कार्य अर्थात शरीर का निर्माणात्मक कार्य कर पाएगा और वह ऊर्जा देने का कार्य नहीं करेगा।
प्रोटीन की बात करते हैं, प्रथम छः माह में 1.16 ग्राम प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन तथा छः से बारह महीने में 1.69 ग्राम प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन प्रोटीन की मात्रा शिशु को आवश्यक होती है। मांसपेशियों के विकास एवं निर्माणात्मक कार्यों में बढ़ोतरी के कारण शिशु को प्रोटीन लेना आवश्यक है। वसा, प्रथम छः माह में शिशु वसा को किसी भी आहारी माध्यम से ग्रहण नहीं करता और माता के दूध से ही उसकी सभी वसी पोषक तत्व संबंधी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती हैं। छः से बारह महीने के शिशु को 19 ग्राम वसा प्रतिदिन देनी चाहिए और विभिन्न अनुपूरक आहारों के माध्यम से यह वसा दी जा सकती है। कैल्शियम, जन्म से एक वर्ष तक शिशु को 500 मिलीग्राम कैल्शियम प्रतिदिन देना चाहिए। शुरुआत के छः महीनों में माँ का दूध इसके लिए उपयुक्त है, परंतु छः माह के बाद उचित अनुपूरक आहार द्वारा कैल्शियम की पूर्ति करनी चाहिए, जो हड्डियों और दांतों के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है। यदि इस अवस्था में कैल्शियम की कमी शरीर में हो जाए शिशु के तो उससे शिशु की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और उसे रिकेट्स रोग हो सकता है। बात करते हैं लौह लवण की। प्रथम छह माह में शिशु को 46 माइक्रोग्राम प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन लौह लवण की आवश्यकता होती है। माता के दूध में लोहा बहुत कम मात्रा में होता है, परंतु जैसे हम पहले भी बता चुके हैं कि गर्भावस्था में ही शिशु अपने शरीर में लौह तत्व का उचित मात्रा में संग्रहण कर लेता है। तो प्रथम पाँच से छः महीने तक शिशु की लौह तत्व संबंधी आवश्यकताएँ उसके शरीर द्वारा ही पूरी करी जाती हैं, परंतु पाँच से छः महीने के बाद अनुपूरक आहार द्वारा उसे उचित लौह लवण आहार में देना चाहिए। और यदि माता के आहार में पर्याप्त मात्रा में लौह तत्व उपस्थित नहीं होता है तो गर्भवती स्त्री व शिशु अनीमिया के रोग रोगी हो जाते हैं। छः से बारह महीने में शिशु को पाँच मिलीग्राम प्रतिदिन लौह लवण की आवश्यकता होती है। विटामिन ए आईसीएमआर द्वारा प्रथम छः माह में विटामिन ए की कोई मात्रा प्रस्तावित नहीं की गई है, क्योंकि शिशु माता के दूध से ही अपने शारीरिक संग्रहण तथा अपने शारीरिक संग्रहण द्वारा अपनी विटामिन ए की आवश्यकता पूरी कर लेता है। छः से बारह महीने के बाद उसे 350 माइक्रोग्राम रेटिनॉल प्रतिदिन आवश्यक है और यह उसके शरीर की वृद्धि और आँखों के स्वास्थ्य के लिए बहुत आवश्यक है, नहीं तो शिशु को रतौंधी रोग हो सकता है। विटामिन सी उचित स्वास्थ्य एवं संक्रमण से बचाव के कारण विटामिन सी की आवश्यकता होती है और यह रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए भी अत्यंत आवश्यक है और पूरे शैशवावस्था में शिशु को 25 मिलीग्राम विटामिन सी प्रतिदिन आवश्यक होता है। मैग्नीशियम शिशु को प्रथम छः माह में 30 मिलीग्राम प्रतिदिन व छः से बारह महीने में 45 मिलीग्राम प्रतिदिन मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है। विटामिन बी, जिसमें पहले थायमिन की बात करते हैं, जैसे हम पूर्व में भी चर्चा कर चुके हैं कि थायमिन की आवश्यकता ऊर्जा की आवश्यकता पर निर्भर करती है और जैसे जैसे ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ती है, थायमिन की आवश्यकता भी बढ़ती जाती है। तो प्रथम छः माह में शिशु को पॉइंट टू मिलीग्राम प्रतिदिन और छः से बारह महीने में पॉइंट थ्री मिलीग्राम प्रतिदिन थायमिन की आवश्यकता होती है। राइबोफ्लेविन प्रथम छः माह में पॉइंट थ्री मिलीग्राम और छः से बारह माह में पॉइंट फोर मिलीग्राम प्रतिदिन राइबोफ्लेविन की मात्रा शिशु के लिए प्रस्तावित है। नियासिन प्रथम छः माह में सेवन हंड्रेड टेन माइक्रोग्राम प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन और छः से बारह माह में सिक्स फिफ्टी माइक्रोग्राम प्रति किलो शरीर भार प्रतिदिन नियासिन की आवश्यकता शिशु को होती है। विटामिन बी सिक्स या पिरिडॉक्सिन अध्ययनों में यह पाया गया है कि विटामिन बी सिक्स शिशु को नगण्य मात्रा में आवश्यक होता है और मा, माता के दूध द्वारा भी यह आवश्यकता पूर्ण नहीं होती क्योंकि गर्भस्थ अवस्था में शिशु द्वारा उचित विटामिन बी सिक्स अपनी शरीर में शिशु संग्रहित कर लेता है और शुरुआती शैशवावस्था में अपनी आवश्यकता पूर्ति के लिए वह इसका उपभोग करता है, परंतु बाद में इसकी आवश्यकता बढ़ जाती है। प्रथम छः माह में पॉइंट वन मिलीग्राम और छः से बारह माह में पॉइंट फोर मिलीग्राम प्रतिदिन विटामिन बी सिक्स की आवश्यकता शिशु को होती है। विटामिन बी ट्वेल्व संपूर्ण शैशव काल में शिशु को point two microgram B twelve की आवश्यकता होती है। और फोलिक एसिड फोलिक एसिड शैशवावस्था की दोनों अवस्था में शिशु को 25 माइक्रोग्राम प्रतिदिन आवश्यक होता है। शैशवावस्था के प्रारंभिक महीनों में कैसा आहार होना चाहिए? शैशवावस्था में शिशु प्रारंभिक चार से पाँच महीनों तक माता का दूध ही पीता है और यदि किसी कारण उसे माता का दूध नहीं प्राप्त हो पाता तो वह बोतल का दूध या फॉर्मूला मिल्क पीता है। तो इस तरह शिशु के प्रारंभिक आहार को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है स्तनपान करना या माता का दूध लेना या और दूसरा बोतल का दूध। पहले स्तनपान के बारे में बात करते हैं। जैसे आप जानते हैं कि माता का दूध शिशु के लिए अमृत के समान है और यह शिशु के लिए उतना ही पौष्टिक, लाभदायक, स्वास्थ्यवर्धक एवं सुपाच्य होता है जितनी शिशु को आवश्यकता होती है। नवजात शिशु के पाचन अंग अत्यंत ही अपरिपक्व दशा में होते हैं तो वह केवल माता के दूध को ही सरलता एवं सुगमता से पचा पाते हैं। माता के दूध के संगठन की बात करें तो इसमें वे सभी पौष्टिक तत्व उचित अनुपात एवं आवश्यक मात्रा में होते हैं जिसकी शिशु को आवश्यकता होती है। माता के दूध में कार्बोहाइड्रेट, वसा, कैल्शियम आदि प्रचुर मात्रा में तो होते ही हैं, साथ ही ये सुपाच्य भी होते हैं। उदाहरण के लिए बात करें तो माता के दूध में पाया जाने वाला प्रोटीन उत्तम प्रकार का होता है। इसमें लैक्टोएल्बुमिन और लैक्टोग्लोबुलिन की मात्रा अधिक होती है और अधिक घुलनशील होने के कारण यह बेहद आसानी से शिशु द्वारा पचा लिया जाता है। इस तालिका में देखें, इस तालिका में <clears throat> माता के दूध, गाय के दूध तथा भैंस के दूध की पोषक तत्वों की मात्रा इसमें दी हुई है, जो माता के दूध के स्थान पर भी हम कभी-कभी शिशुओं को देते हैं।
स्तनपान के क्या लाभ हैं? जिसे हम जानते हैं माता का दूध को शिशु के लिए सर्वश्रेष्ठ आहार मान, माना गया है। स्तनपान के लाभों के बारे में हम पूर्व में धात्रीवस्था में भी चर्चा कर चुके हैं। इसको थोड़ा और वृहद रूप में जानते हैं। यह शिशु के लिए प्राकृतिक एवं सर्वोत्तम आहार है और यह आसानी से उपलब्ध होता है। यह शुद्ध और जीवाणु रहित होता है। शिशु की पाचन पाचन क्षमता के अनुकूल होता है। इसे पीने से, चूसने द्वारा शिशु के जबड़ों का व्यायाम भी होता है। यह सभी मौसम में उचित तापक्रम पर उपलब्ध होता है। माता के दूध में इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं, जो शिशु को सूक्ष्म जीवों तथा रोगों से लड़ने की अद्भुत क्षमता प्रदान करते हैं। माता के दूध में लाइसोजाइम्स की मात्रा अन्य जानवरों के दूध की अपेक्षा अधिक होती है, जो जीवाणुओं से लड़ने और रोग रोधक शक्ति प्रदान करने में सक्षम होते हैं। माता के दूध में लैक्टोफेरिन नामक प्रोटीन प्रचुर मात्रा में रहता है। इसमें लौह तत्व को बांधने का अद्भुत गुण रहता है, जो शिशु की अनीमिया से रक्षा करता है। माता के दूध में लैक्टोबैसिलस बिफिडस फैक्टर होता है। यह एक जीवाणु है जो आंतों में जाकर विटामिन बी का निर्माण करता है और यह उसके अवशोषण में मदद करता है। यह भोजन के अवशोषण में मदद करता है। माता के स्तनों से प्रारंभ के दो दिनों में गाढ़ा पीला रंग का तरल पदार्थ निकलता है, जिसे कोलेस्ट्रम कहते हैं। इसमें खनिज लवण, वसा, प्रोटीन का अनुपात अत्यधिक मात्रा में होता है और यह शिशु के लिए अत्यंत आवश्यक है। साथ ही इसमें ऐसे तत्व होते हैं जो शिशु की प्रतिरोधी क्षमता को बढ़ाते हैं एवं उसकी पाचन क्षमता को भी बढ़ाते हैं। यह देना अत्यंत आवश्यक है। शिशु के पाचन तंत्र के अनुसार ही माता के दूध का संगठन होता है। प्रारंभ में यह पतला होता है क्योंकि शिशु का पाचन तंत्र अपरिपक्व होता है, परंतु जैसे जैसे शिशु का शरीर परिपक्व होता जाता है, इसका रासायनिक संगठन एवं स्वरूप भी परिवर्तित होता रहता है। स्तनपान से माता और शिशु दोनों ही संतुष्टि का अनुभव करते हैं और दोनों का भावनात्मक संबंध प्रगाढ़ होता है। माँ का वात्सल्य बढ़ता है और शिशु को माता से सुरक्षा एवं संरक्षण की अनुभूति होती है। नवजात शिशु के गुर्दे अत्यंत कमज़ोर होते हैं और अन्य जानवरों की अपेक्षा माता के दूध में प्रोटीन की मात्रा कम होती है, जिससे कम यूरिया बनता है और गुर्दों पर छनन प्रक्रिया के दौरान कम भार पड़ता है। माता के दूध में लिम्फॉइड कोशिकाएँ अत्यंत संख्या में उपस्थित होती हैं। ये कोशिकाएँ इम्यूनोग्लोबुलिन्स का उत्पादन करती हैं, जिससे कोशिकाओं की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। माता के दूध से शिशु को किसी प्रकार की एलर्जी का खतरा नहीं होता। कई बार देखा जाता है कि गाय के दूध में पाया जाने वाला लैक्टोग्लोबुलिन व सीरम बोवाइन एल्बुमिन कई शिशुओं में एलर्जी का कारण बन सकता है। गर्भावस्था में माता के शरीर में गर्भाशय व स्तन की मांसपेशियाँ जो बढ़ जाती हैं, वह दुग्धपान कराने से संकुचित होकर सही स्थिति में आ जाती हैं और सामान्यतः स्तनपान कराने से माताएँ जल्दी ही दोबारा गर्भधारण नहीं करती और यह एक प्राकृतिक गर्भ निरोधक का भी कार्य करता है।
बात करेंगे बोतल के दूध की, जिसे शिशु के लिए कृत्रिम आहार भी कहा जाता है। वह शिशु जिनको माता का दूध किसी भी कारण से उपलब्ध नहीं हो पाता या वो माताएँ जो अपने शिशु को स्तनपान नहीं करा पाती, उन्हें बोतल का दूध देना आवश्यक है। यह दो प्रकार का होता है, पशु का दूध तथा फॉर्मूला मिल्क, जिसे हम पाउडर का दूध भी कहते हैं। पशु के दूध की बात करें तो ज़्यादातर महिलाएँ अपने बच्चों को गाय या भैंस का दूध पिलाना पसंद करती हैं और कई जगह पर बकरी का दूध भी शिशु को दिया जाता है। माता के दूध के पश्चात गाय का दूध शिशु के लिए उत्तम माना गया है, क्योंकि आ, वैसे देखा जाए तो यह शिशु की आवश्यकता के अनुरूप नहीं होता। इसमें अनेक पौष्टिक तत्व होते हैं जो माता के दूध से अधिक होते हैं, परंतु अगर इसमें पानी मिलाकर दिया जाए तो लगभग यह माता के दूध के समान हो सकता है। और शिशु जब छोटा होता है उसे अत्यंत पतला दूध दिया जाता है। ध्यान रखें कि पशु का दूध देने से पहले उसे बहुत अच्छी तरह उबाल लेना चाहिए, जिससे वह कीटाणु रहित हो जाए और उसका प्रोटीन भी सरल एवं सुपाच्य रूप में आ जाए। आयु के अनुसार शिशु को गाय का दूध इस मात्रा में मिलाकर दिया जा सकता है, जैसे प्रथम पंद्रह दिन में एक भाग दूध में एक भाग पानी मिलाएँ, अगले दो से छः सप्ताह में दो भाग दूध में एक भाग पानी मिलाएँ, डेढ़ से तीन माह तक तीन भाग दूध में एक भाग पानी मिलाएँ और तीन माह से अधिक शिशु को हम बिना पानी वाला दूध दे सकते हैं। बात करेंगे पाउडर के दूध की। इसे फॉर्मूला मिल्क या दुग्ध फॉर्मूला भी कहते हैं और दूध की उपलब्धता न होने पर या शिशु द्वारा उसे पचाना पाने पर यह फॉर्मूला मिल्क दिया जाता है। शिशु की आयु व स्वास्थ्य के अनुसार ही शिशु रोग विशेषज्ञ डब्बा बंद पाउडर दूध की सलाह देते हैं। इसमें कई विशेषताएँ होती हैं। इसकी संरचना माता के दूध की संरचना के अनुपात में ही होती है या कीटाणु रहित होता है। इसमें उपस्थित प्रोटीन आसानी से पचाया जाता है और यह शिशुओं की आवश्यकता के अनुसार अलग अलग तरीके से तैयार किया जाता है और इसको बनाना काफ़ी आसान होता है। इसकी बनाने की विधि इसके डब्बे पे लिखी होती है और यह त्वरित बनाया जा सकता है। इसको देने की मात्रा शिशु की आयु एवं भार के अनुसार डिब्बों पर ही निर्देशित होती है और यह लंबे अवस्था तक, लंबी अवधि तक संग्रहित किया जा सकता है। इसको बनाने की विधि है, इसके तैयार करने से पहले दूध की बोतल, निपल, चम्मच, छलनी को उबालकर विसंक्रमित कर लेना आवश्यक है और निपल को भी गर्म पानी में अच्छी तरह रगड़ कर साफ कर लेना चाहिए। उसके बाद पानी अलग से उबालना चाहिए और शिशु को दी जाने वाली आवश्यक दूध पाउडर की मात्रा बोतल में लेकर डिब्बे पर दिए गए निर्देशों के अनुसार उसमें गुनगुना पानी मिलाकर शिशु को देना चाहिए और फिर बोतल को ढक्कन सहित लगाकर अच्छी तरह हिलाएँ और आवश्यकता हो तो दूध को छानें। दूध को शरीर के तापक्रम तक ठंडा होने पर ही शिशु को देना चाहिए।
ये थी नवजात शिशु और छः माह तक के शिशु को दूध पिलाने के बारे में जानकारी। शैशवावस्था में आहार के अगले भाग में हम अनुपूरक आहार के बारे में जानेंगे। शिशु को छः माह के बाद माता के दूध के अतिरिक्त ऊपरी ठोस आहार देना चाहिए। यह किस प्रकार का होता है और कितने माह के शिशु को किस प्रकार का आहार दिया जा सकता है, इसके बारे में हम इस व्याख्यान के अगले भाग में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।